जिस तरह बीते एपिसोड में अंकिता लोखंडे बार बार अभिशेक कुमार को टोक रही थी लेकेन चिंटू को कुछ नहीं कह रही थी उसके बाद अभिशेक के भाई अंकिता पर भड़कते हुए नजर आए अभिशेक के भाई जैसे दोस्त समराठ त्यागी ने अंकिता लोखंडे को कहा शेम ओन यू अभिशेक के भाई ने कहा बड़ा इंसाफ की देवी बनती है ना तुझे भी शर्मानी चाहिए अंकिता को लेकर अभिशेक के भाई ने क्या कहा जरा आप लोग खुद ही सुनिये बात होनी चाहिए अंकिता लोखंडे की अंकिता लोखंडे जो बहुत बड़ी इंसाफ की देवता है इंसाफ करती है दिल से खेलती है उसकी सारी चीजर बताते कल जो चीज यह बिशेक के तनी गंदी तरीके से पोक करा गया जब वह बीच मेना बोली अभिशेख को बीच बीच मटोगी अभिशेख तु ऐसे मुत बोल आज जो हुआ आज भी ऐसे एक्स्ट्रा फेमिनेंजम मतलब खौमखाई का लोंडा यह है लोंडिया सब एक बर अपर है ना एक शोप एक मंच में है तो तू अलग अपने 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 चला रही है अभिशेख ने लोंडिया को ऐसे नहीं बोलना चुए अभिशेख मारत होगा पक्का अग्रेशन इतना जाता है अब अपनी पती का देख ले उसका विक्की जैन का अग्रेशन उसने कोणी उठाई है नैस्में टेलिविजन पर तेरे पर और जिसको नकार गी अगर इतनी अगर जाता मेंटल डिस्टॉब हो रहा है उसे प्लेंटल कह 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 पुकार जा रहा है बार बार एक चीज पर पोक कर जा रहा है वहां को अपने वरा खरी है वह पोइंट ओफ यू भाई हद दोगी लोंड़न लोंडिया क्या होता क्या फेक्टर है जब एक ही मंच पर सारे लोग है थोड़ी बुद्धी लगाओ बुद्धी और अपने आपको बहुत बड़ी मतलब ओकात वाले में समझो दूसरों की ओकात देखने पोस्ट ना जो तुम अपनी ओकात पर थोड़ा से ध्यान दो बहुत बड़ी वह नहीं कई पबिलिक्षी बड़ी है कई भाल सु रही है कभी अभिशेक को गलत साबित करने पर तुली हुई है तो कभी क्याप्टिन सी के लिए गिड़ गिड़ाती नजर आ रही है अंकिता लोखंडे पाइनल काट निउस टेस्क